Hello guys, welcome to my YouTube channel time to study. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है स्वास्थ्य शिक्षा, जो सभी क्लासेस के लिए बहुत ही Important है, चाहे वो टेंथ क्लास हो, ट्वेल्थ क्लास हो या बीए हो या बीएससी, बीकॉम, कोई सी भी क्लास के लिए बहुत ही Important क्वेश्चन है। तो आज के हम टॉपिक की शुरुआत करते हैं, चलिए देखते हैं। स्वास्थ्य शिक्षा का अर्थ बताते हुए इसके महत्व, क्षेत्र, रक्षा के उपाय बताइए। स्व अर्थ, स्वास्थ्य शिक्षा दो शब्दों से मिलकर बना है, स्वास्थ्य प्लस शिक्षा। जहाँ स्वास्थ्य का अर्थ रोग मुक्त शरीर से है तथा शिक्षा का अर्थ जानकारी से है। अर्थात स्वास्थ्य शिक्षा स्वास्थ्य के बारे में जानकारी देने से है और स्वास्थ्य रोग मुक्त शरीर को कहते हैं। स्वास्थ्य शिक्षा हमें स्वास्थ्य के बारे में जानकारी देती है कि हम अपने शरीर को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं। स्वास्थ्य शिक्षा से तात्पर्य लोगों को स्वास्थ्य की जानकारी देना है, उन्हें स्वास्थ्य के महत्व से परिचित कराना है कि वह अपने स्वास्थ्य का ख्याल कैसे रखें तथा शरीर को रोगमुक्त कैसे बनाएं। स्वास्थ्य शिक्षा से तात्पर्य लोगों को स्वास्थ्य की जानकारी देना है, उन्हें स्वास्थ्य के महत्व से परिचित कराना है कि वह अपने स्वास्थ्य का ख्याल कैसे रखें तथा शरीर को रोगमुक्त कैसे बनाएं। इन सभी बातों की जानकारी स्वास्थ्य शिक्षा देती है। हमारा शरीर स्वस्थ है तो हम समाज का अच्छा नागरिक बनकर समाज में अपना योगदान दे सकते हैं, अर्थात अच्छा स्वास्थ्य हमारे लिए पुरस्कार अथवा वरदान के समान है तथा यदि हम बीमार हैं तो यह एक अभिशाप है और हम समाज पर एक बोझ के समान हैं, इसलिए हमारे शरीर का स्वस्थ रहना अत्यंत आवश्यक है। ये बहुत ही इजी लैंग्वेज में है, इसे समझाने की कोई भी मुझे लगता है ज़रूरत तो है नहीं। आप देखिए, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में मैंने नोट्स तैयार किए हैं आप सबके लिए, कोई भी इसमें हार्ड वर्डिंग यूज़ नहीं हुई हुई है, सब बहुत इजी लैंग्वेज है, आप आसानी से एक ही बार में पढ़ के इसे याद कर सकते हैं और आई थिंक आपके लिए ये काफ़ी इजी रहेगा। अब देखते हैं इसके महत्व। स्वास्थ्य शिक्षा का हमारे जीवन में अधिक महत्व है। हमें लोगों को स्वास्थ्य की जानकारी देनी चाहिए जिससे वह स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हों। बालकों के पाठ्यक्रम में स्वास्थ्य शिक्षा सम्मिलित किया गया है जिससे बालक इसका महत्व समझें और दूसरे लोगों को भी इसकी जानकारी दें। स्वास्थ्य शिक्षा का ज्ञान देकर हम लोगों को अनेक बीमारियों से बचा सकते हैं जिससे हम और हमारा समाज रोगों से बचे। स्वास्थ्य शिक्षा हमें स्वास्थ्य के प्रति सचेत करती है कि हमें किस प्रकार का भोजन करना चाहिए अथवा नहीं। देखिए, अगर हमें स्वास्थ्य के बारे में जानकारी होगी कि हम किस चीज़ से हमें लाभ होता है, किस चीज़ से हमें हानि होती है, हमें फास्ट फूड से नुकसान पहुंचता है, इन चीज़ों का ज्ञान यदि हमें होगा तो हमारा शरीर अनेकों बीमारियों से दूर रह सकता है। अगर हमें स्वास्थ्य की जानकारी होगी तो हम अपने परिवार का ख्याल भी रख सकते हैं और दूसरे लोगों को भी इसकी जानकारी दे सकते हैं। इसलिए स्वास्थ्य शिक्षा सभी के लिए अधिक आवश्यक है। स्वास्थ्य शिक्षा के द्वारा लोगों को स्वास्थ्य के बारे में बताकर अनेकों बीमारियों से बचाया जा सकता है। अर्थात स्वास्थ्य शिक्षा का हमारे जीवन में अधिक महत्व है। देखिए, भी नॉर्मल सी लैंग्वेज है या अपनी तरफ से बना सकते हैं, आपको पता होगा, जाहिर सी बात है आपको पता होगा कि स्वास्थ्य का हमारे जीवन में कितना महत्व है। प्रथम सुख निरोगी काया, आपने ये सब तो स्लोगन सुने ही होंगे, तो वही सब आप ऐड कर सक कर करके अपने लॉन्ग क्वेश्चन को और बड़ा बना सकते हैं। हेडिंग्स ऐड करके जो भी आपके दिमाग में स्वास्थ्य संबंधी आया आप उससे संबंधी कुछ भी रिलेटेड करके लिख सकते हैं जो आपने आज तक पढ़ा होगा स्वास्थ्य के बारे में, स्वास्थ्य किन चीज़ों से हमारे हमें फ़ायदा पहुंचाती हैं, क्या चीज़ें क्या चीज़ हानि पहुंचाती हैं, हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या अच्छा है क्या नहीं। आप इन चीज़ों को देख के, सुन के, लिख के जो भी आप अपने दिमाग में आ रहा हो आप उन्हें लिख सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा महत्व, हमारे स्वास्थ्य शिक्षा क्या महत्व है हमारे जीवन में, ये तो हो गया ये। अब देखते हैं इसका क्षेत्र, स्वास्थ्य शिक्षा का क्षेत्र। पहला है स्वास्थ्य सेवाएं। पहला है स्वास्थ्य सेवाएं। बालकों को स्वास्थ्य की जानकारी देकर उन्हें स्वस्थ उन्हें स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना, जिससे वह यदि रोग से ग्रस्त हों तो तुरंत रोग का उपचार करें। अगर हम बालकों को स्वास्थ्य की जानकारी देंगे, उन्हें जागरूक करेंगे तो वह अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होंगे, जिससे अगर वो किसी रोग से ग्रस्त होंगे तो वो तुरंत उसका उपचार कर सकते हैं। देखिए, अगर हम अपने पूरे के पूरे उसका शरीर का हम चेकअप कराते हैं, पूरे जैसे बहुत लोगों को होता है कि हर महीने चेकअप कराते हैं, हर हफ्ते कराते हैं, तो इससे अगर यदि शरीर में कोई रोग है तो हमें उसके बारे में पता चलता है। ये इससे हमारा जीवन भी बच सकता है। जैसे बहुत बीमारियों बहुत बीमारियों से लोगों की मृत्यु इसलिए होती है कि उन्हें बहुत बाद में अपनी बीमारी का पता चलता है। इसलिए ये है कि अगर हम अपना महीने महीने चेकअप कराते रहें, स्वास्थ्य सेवाएं लेते रहें, तो हम अगर हमें कोई रोग होगा तो उससे बच सकते हैं और उसका उपचार तुरंत कर सकते हैं। अब दूसरा देखते हैं स्वास्थ्य निरीक्षण।
बालकों का समय समय पर स्वास्थ्य निरीक्षण होना चाहिए, जिससे रोग की जाँच हो और रोग का जल्द से जल्द समाधान किया जा सके। सरकार को चाहिए कि विद्यालयों में जगह जगह कैंप लगाकर बच्चों का बच्चों का बड़ों का, सबका स्वास्थ्य निरीक्षण करना चाहिए। यदि उनमें कोई रोग होगा, जैसे बहुत से लोग रोग होते हैं, जैसे हमें मधुमेह हो गया, शुगर हो गया, हमें बहुत बाद में पता चलता है कि हमारे शरीर में पता नहीं कब से होगा। तो जैसे अगर हमारा स्वास्थ्य निरीक्षण होगा तो इससे हमारे शरीर में अगर कोई रोग रोग होगा तो उसका पता चल सकता है। इसलिए सरकार को चाहिए कि जगह जगह पर कैंप लगाकर स्वास्थ्य निरीक्षण कराना चाहिए और पूरी अपनी टीम, सरकारी टीम भी विद्यालय में भेजनी चाहिए, जिससे बालकों का स्वस्थ निरीक्षण हो सके। अब थर्ड टॉपिक देखते हैं, स्वास्थ्य निरीक्षण। बालकों को स्वास्थ्य के प्रति निर्देश देना कि वह अपने स्वास्थ्य को कैसे सही रख सकते हैं, उन्हें संतुलित आहार लेने के लिए निर्देश देना चाहिए तथा फास्ट फ़ूड आदि भोजन करने से मना करना चाहिए। इससे बालकों का स्वास्थ्य सही रहेगा तथा रोग भी कम होंगे। स्वास्थ्य निर्देश, जिसे हम डाइट प्लान भी कहते हैं, यदि हम किसी डॉक्टर के संपर्क में रहते हैं तो वो हमें बताएगा कि हमें संतुलित आहार लेना चाहिए और फास्ट फ़ूड हमें नहीं लेने चाहिए, क्योंकि फास्ट फ़ूड जो बाहर बनते हैं बहुत ही गंदगी युक्त पदार्थ होते हैं। वो जो उनका तेल होता है, फास्ट फ़ूड में जो तेल यूज़ होता है वो हज़ार दफ़ा गर्म हुआ हुआ तेल होता है, जो जो तेल के तत्व होते हैं उन्हें मार देता है। जो वो तेल होता है वो हमारे शरीर में जहर का काम करता है। इसलिए हमें फास्ट फ़ूड का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और हमें घर का शुद्ध बना हुआ भोजन लेना चाहिए, संतुलित आहार का सेवन करना चाहिए। इससे हम अनेकों बीमारियों से बच सकते हैं। ये सभी स्वास्थ्य निर्देश में आता है। ये हुआ स्वास्थ्य शिक्षा का क्षेत्र, स्वास्थ्य सेवाएँ, स्वास्थ्य निरीक्षण और स्वास्थ्य निर्देश। ये सभी हमने पढ़ लिया है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं सबसे इम्पोर्टेंट स्वास्थ्य शिक्षा के रक्षा के उपाय। हम देखते हैं हम अपने शरीर को निम्न कार्य करके स्वस्थ रख सकते हैं। इसमें आएगा कि हम अपने शरीर को कैसे स्वस्थ रखते हैं, इसकी जानकारी, मतलब हम अपने शरीर को कैसे स्वस्थ रखते हैं, क्या उपाय करने चाहिए, किन उपाय अपना, क्या उपाय अपना कर हमने हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं, ये सभी आएगा स्वास्थ्य शिक्षा के रक्षा के उपाय में। चलिए देखते हैं। स्वास्थ्य रक्षा के उपाय निम्न हैं। पहला है सं, पहला है सं, पहला है संतुलित आहार का सेवन। हमें संतुलित आहार का सेवन करना चाहिए, जिसमें हरी सब्ज़ी आती हैं, फ्रूट्स आते हैं, वेजिटेबल्स आते हैं, मिल्क आता है और भी बहुत अन्य चीज़ें आती हैं उसमें। मतलब बहुत सारी चीज़ें संतुलित आहार में आती हैं जो बहुत हमारे शरीर के लाभदायक होती हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज, लव, लवण, विटामिन सब का मिश्रण होता है, उसे संतुलित आहार कहते हैं। इसलिए हमें संतुलित आहार का सेवन करना चाहिए जिससे हम बीमारियों से दूर रह सकें। दूसरा है लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करके। वही जो मैंने अभी पीछे बताया है स्वास्थ्य शिक्षा के क्षेत्र में हमें लोगों को जागरूक करना चाहिए स्वास्थ्य के लिए, जिससे वह जागरूक हो सकें, अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हो सकें, जिनसे उन्हें पता चले कि अगर हम अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम बीमार पड़ सकते हैं, हमें काफ़ी हानियाँ हो सकती हैं। यदि व्यक्ति अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होंगे तो उन्हें अनेकों बीमारियों से वो बच सकते हैं और अपने परिवार को भी अनेकों बीमारियों से बचा सकते हैं। इसलिए हमें स्वास्थ्य के प्रति लोगों को जागरूक करने की आवश्यकता है। तीसरा है विद्यालय का वातावरण। अक्सर बच्चों का जो बच्चों का जो स्वास्थ्य होता है वो विद्यालय के वातावरण से ख़राब होता है। जैसे विद्यालय का वातावरण अगर अच्छे स्थान पर ना हो, विद्यालय अच्छे स्थान पर ना हो, विद्यालय का वातावरण बहुत ही शोर वाला हो, गंदगी युक्त हो और भाई विद्यालय के आसपास बहुत गंदगी हो तो ये बच्चे के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालता है, क्योंकि विद्यालय एक ऐसा स्थान है जहाँ सभी आयु, जाति, धर्म के बच्चे पढ़ते हैं और बच्चे उससे प्रभावित भी होते हैं। विद्यालय का वातावरण बालकों को प्रभावित, अधिक प्रभावित करता है, इसलिए विद्यालय का वातावरण अच्छा होना चाहिए जो बालकों पर अच्छा प्रभाव डाल सके। चौथा टॉपिक है योग। योग एक प्रकार का प्राचीन इतिहास है। योग के बारे बारे में आप सभी जानते होंगे, आप सभी इस चीज़ से परिचित होंगे कि योग हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है। योग करने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, चुस्त दुरुस्त रहता है, हमारा शरीर जल्दी बूढ़ा नहीं होता, अनेकों बीमारियों से दूर रहता है और योग तनाव को दूर करता है। इसलिए हमें योग अवश्य करना चाहिए। व्यायाम व्यायाम एक्सरसाइज एक्सरसाइज अवश्य करनी चाहिए। हमें व्यायाम अवश्य करना चाहिए। सुबह उठकर व्यायाम करने से हमारा शरीर चुस्त दुरुस्त रहता है, तरोताज़ा हो जाता है, हमारे शरीर में ताज़गी आती है और काम करने की स्फूर्ति भी आती है। व्यायाम हमारे लिए अधिक महत्वपूर्ण है, इससे हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। चलिए अब इन सभी को तो मैंने मोटा मोटा आपको वैसे बता दिया, अब हम इन्हें हेडिंग को खोल के पढ़ते हैं। पहली है संतुलित आहार का सेवन। संतुलित आहार का सेवन करने से हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं, क्योंकि हमारे शरीर को सभी पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। अतः संतुलित आहार लेने से हमारे शरीर में सभी पोषक तत्व आवश्यक मात्राएँ प्रवेश करते हैं, जिससे शरीर के सभी अंगों का विकास होता है। देखिए, अगर हम संतुलित आहार लेते हैं तो शरीर में कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन्स, खनिज लवण, स्टार्च सभी की मात्रा पहुँच जाती है जिसके शरीर को आवश्यकता होती है। इसलिए हमें संतुलित आहार लेना चाहिए। संतुलित आहार लेने से हमारे शरीर के सभी अंगों का विकास होता है।
दूसरा टॉपिक है लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करके। हम लोगों को स्वास्थ्य शिक्षा के विषय में जानकारी देकर उन्हें स्वस्थ रहने के लिए प्रेरित कर सकते हैं, क्योंकि लोगों को यह ज्ञान हो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या सही है अथवा क्या नहीं, तो अधिकतर बीमारियाँ तो ऐसे ही दूर हो जाएंगी। इसलिए हमें लोगों को स्वास्थ्य शिक्षा की जानकारी देनी चाहिए जिससे वह स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हो सकें। थर्ड टॉपिक है विद्यालय का वातावरण। विद्यालय के वातावरण का बालकों पर अधिक प्रभाव पड़ता है, इसलिए विद्यालय का वातावरण अच्छा होना चाहिए तथा स्वच्छ एवं शांत वातावरण होना चाहिए, जिससे बालक विद्यालय के वातावरण से प्रभावित हों और उन्हें उनके स्वास्थ्य भी उनका स्वास्थ्य भी ठीक रहे। फोर्थ टॉपिक है योग। योग एक प्रकार का प्राचीन इतिहास है। हमें अपने प्रतिदिन के कार्यों में योग को विशेष महत्व देना चाहिए और नियमित रूप से योग करना चाहिए। योग करने से हमारा मन और मस्तिष्क शांत रहता है और हमारा शरीर भी अनेकों बीमारियों से दूर रहता है। देखिए, मैंने सब हेडिंग्स बहुत ही इजी वे में तैयार किए हैं, आपके एक ही बार पढ़ने में याद हो जाएंगे। आप आसानी से इन्हें अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हैं और वैसे तो मैंने ये भी बहुत इजी लैंग्वेज में लिखा है आप लोगों की आसानी की वजह से कि आपको एक ही बार पढ़ के याद हो जाए। फिफ्थ एंड लास्ट टॉपिक है व्यायाम। हमें व्यायाम अवश्य करना चाहिए। व्यायाम करने से हमारा शरीर चुस्त दुरुस्त रहता है और शरीर भी अनेकों बीमारियों से दूर रहता है। ये हो गई हमारी पांच हेडिंग्स जो आएंगी स्वास्थ्य रक्षा के उपायों में। ये हो गया सब स्वास्थ्य रक्षा के उपाय। हम किन किस प्रकार से अपने स्वास्थ्य की रक्षा कर सकते हैं, क्या उपाय अपना सकते हैं। तो हमें व्यायाम करना चाहिए, योग करना चाहिए, संतुलित आहार लेना चाहिए, लोगों को जागरूक करना चाहिए, विद्यालय का वातावरण अच्छा होना चाहिए और, और भी अन्य कार्य हैं जिससे हमारे स्वास्थ्य रक्षा की उपाय होते हैं। आप जो मैंने स्वास्थ्य रक्षा के क्षेत्र में लिखा है, स्वास्थ्य निरीक्षण, स्वास्थ्य सेवाएं, इन सब को भी आप उपाय में लिख सकते हैं। <clears throat> अब देखिए, अरस्तु के अनुसार ये हो गई स्वास्थ्य की परिभाषा। अरस्तु के अनुसार स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। आप अपने क्वेश्चन को अट्रैक्टिव दिखाने की वजह से, जिस पे एग्जामिनर पे अच्छा इफेक्ट पड़े, इसके लिए आप बीच-बीच में डेफिनेशंस लिख सकते हैं, कोई कोट्स लिख सकते हैं। जैसे ये इसका इम्प्रेशन बहुत अच्छा पड़ेगा। नॉर्मल सी फॉर्मल सी परिभाषा है ये। अरस्तु के अनुसार स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। तो आप ये लिखकर अपने लॉन्ग क्वेश्चन का एंड कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरे ये नोट्स अच्छे लगे हों, आपके आपके लिए हेल्पफुल रहे हों। अगर आपके, आपको ये आसानी हुई हो इन्हें पढ़ने में, आपके कुछ भी समझ में आया हो, आपको अच्छा लगा हो, तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा पढ़ाना कैसा लगा, अच्छा लगा या बुरा लगा। आप अपनी कमेंट्स में।